जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 3rd year 5th semester geography यानी भूगोल। भूगोल के अंदर दोस्तों ये पेपर वन है, ठीक है, पेपर वन है, जिस पेपर का नाम क्या है, प्रादेशिक भूगोल, जिसे Regional Geography बोलते हैं, ठीक है। और जो आगरा यूनिवर्सिटी के हैं दोस्तों, इनका जल्द ही एग्जाम होने वाला है इसी महीने में, तो वो कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, आगरा यूनिवर्सिटी के जो छात्र छात्राएँ हैं, आपका एग्जाम सब्जेक्टिव टाइप होगा या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज में सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हुए, किसी किसी कॉलेज में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हुए हैं। तो जिस टाइप के आपके, अ, एग्जाम होने वाले हैं, आप लोग कमेंट करिएगा, मैं उसी के हिसाब से आपकी ज़बरदस्त तैयारी करा दूंगा। हालांकि इस क्लास में केवल पच्चीस ही प्रश्न मैंने रखा है, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। ये दूसरे विश्वविद्यालय में एग्जाम हो चुका है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर का। आप लोग बताइएगा, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर भी मैं सॉल्व करा दूंगा बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। क-, केवल कमेंट करना है, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि सब्जेक्टिव टाइप होगा या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। मैं वेट करूंगा, आप लोगों का इंतजार करूंगा, ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें दोस्तों, जो इसमें पच्चीस most important objective question answer है। एक बात और दोस्तों, आप जितने भी छात्र छात्राएं हैं, मैं किसी से नहीं कहता हूं सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, क्योंकि देखिए दोस्तों, जो जिसको पढ़ना है वो सब्सक्राइब कर देगा, जिसको अच्छा लगेगा वो लाइक कर देगा। बस मैं एक चीज़ मांगता हूँ, केवल शेयर, ठीक है। एक इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा ताकि आगरा यूनिवर्सिटी का एक भी बच्चा जियोग्राफी से जो है वो बचे ना, कि उनके पास एक क्लास ना पहुंचे, ठीक है, क्योंकि मोस्ट इम्पोर्टेंट क्लास है, काफ़ी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाता है, ठीक है। आप, अ, यू पी एच राजेंद्रा या फिर बुक से पढ़ते हैं, और यूट्यूब पे क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराए जाते हैं जो आने वाले होते हैं, मॉडल पेपर हो गया, ठीक है। इस तरह से आपके तैयारी कराए जाते हैं। तो मॉडल पेपर से एक भी बच्चा बचे ना, क्योंकि दोस्तों, अ, इतना मेहनत करते हैं आप लोग, अगर नंबर अच्छा नहीं आएगा तो फिर, अ, क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, इस क्लास को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। व्हाट्सएप पर इस तरह से शेयर बटन बना होगा, ठीक है, उस पर क्लिक करके अपने दोस्तों के साथ, जितने भी आपके साथ दोस्त जुड़े हैं, पाँच दोस्त, एक दोस्त, दो दोस्त, ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है। ये आपसे रिक्वेस्ट है और आपकी जिम्मेदारी भी है। चलिए पहला प्रश्न आपका इसमें देखेंगे क्या पूछा है, प्रादेशिक नियोजन तथा विकास नामक पुस्तक के लेखक कौन है। ये देखिए हंड्रेड परसेंट अगर आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा तो यह आएगा, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, ठीक है। प्रादेशिक नियोजन तथा विकास नामक पुस्तक के लेखक कौन है भैया, तो आर पी मिश्रा जी हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। चलिए दूसरा प्रश्न आपका क्या दिया है इसमें, प्रादेशिक भूगोल के अध्ययन के लिए कंपेज शब्द का प्रयोग किस भूगोलवेत्ता द्वारा किया गया, तो इन्होंने किया था भैया डी विटलसी ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। याद रखिएगा सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, ये दूसरे एग्जाम में पूछ चुका है, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। रिले का फुटकर व्यापार मॉडल संबंधित है, कृषि से है, पशुपालन से, ग्रामीण क्षेत्र सीमांकन से या नगरीय क्षेत्र सीमांकन से। तो रिले का जो फुटकर व्यापार मॉडल था दोस्तों, यह आपका कृषि से संबंधित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका।
अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चार क्या है, प्राकृतिक प्रदेशों के निर्धारण में किन किन तत्वों को शामिल किया जाता है? तो प्राकृतिक प्रदेशों के निर्धारण में दोस्तों, ठीक है, संरचना, उच्चावच और जलवायु, इन तीनों का निर्धारण किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे, आपका क्या पूछा है, फ्रीडमैन की क्रोड परिधि बाह्य संकल्पना निम्न में से किस प्रकार के उद्योग के लिए, किस प्रकार के उद्योग विकास के लिए अच्छी है? लघु के लिए, ग्रामीण उद्योग के लिए, भारी उद्योग के लिए या फिर हथकरघा उद्योग के लिए? तो फ्रीडमैन की दोस्तों जो क्रोड परिधि बाह्य संकल्पना थी, ठीक है, तो इनका जो ग्रामीण था, ठीक है, ग्रामीण उद्योग विकास के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो पांचवें का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर छः क्या है, locational analysis in human geography पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं पीटर हैगेट, ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जो पुस्तक से संबंधित प्रश्न है ये आपके हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं, ठीक है, याद रखिएगा। छठे का ऑप्शन नंबर डी है पीटर हैगेट। दोस्तों याद रखिएगा, मैंने आपको एक जिम्मेदारी दी है इस क्लास को शेयर करने की, वो आप बखूबी निभाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। प्रश्न नंबर सात क्या है, आरपी मिश्रा के द्वारा विकास ध्रुव मॉडल का पांचवा चरण कौन सा है? पांचवा चरण कौन सा भैया? तो ग्रामीण सेवा है, ठीक है। देखिए मैं आपका ज़्यादा समय भी नहीं लेता हूँ, मैं डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बता देता हूँ, जिसमें मुझे लगता है कि मुझे ऑप्शन पढ़ाना चाहिए उसमें ही मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। चलिए आरपी मिश्रा के द्वारा विकास ध्रुव मॉडल का पांचवा चरण कौन सा भैया? ग्रामीण क्षेत्र, ठीक है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। आठवां नंबर प्रश्न क्या है आपका, नगर एवं ग्राम नियोजन उपागम की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ से हुई? याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नगर एवं ग्राम नियोजन उपागम की शुरुआत सर्वप्रथम दोस्तों जर्मनी से शुरू हुई थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर नौ देखेंगे, आपका क्या पूछा है, संपोषित संसाधन उपयोग शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग आई you C N संगठन द्वारा कब किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है भैया, तो यह 1980 में किया गया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर दस क्या है आपका, भारत में नियोजित आर्थिक विकास का मॉडल किस देश से अपनाया गया है? तो भारत में नियोजित आर्थिक विकास का जो मॉडल है भैया, यह किस देश से अपनाया गया है? तो रूस से अपनाया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। भारत में नियोजित आर्थिक विकास मॉडल रूस से अपनाया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा है, दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर, ठीक है, नियोजन बोर्ड में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? ये पूछ रहा है दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो नियोजन बोर्ड है इसमें कौन सा दोस्तों राज्य शामिल नहीं है? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, ये तीनों शामिल है भैया, हिमाचल प्रदेश नहीं है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका।
चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर बारह पूछा है, किस नगर नियोजक ने सर्वप्रथम महानगरीय प्रदेश को नियोजन इकाई के रूप में प्रस्तुत किया? तो यह किए थे भैया पैट्रिक गिडीस ने, ठीक है। क्या किए थे इन्होंने? नगर नियोजन ने सर्वप्रथम महानगरीय क्षेत्र प्रदेश को नियोजन इकाई के रूप में, ठीक है, महानगरीय प्रदेश को नियोजन इकाई के रूप में जो प्रस्तुत किए थे भैया पैट्रिक गिडिस थे, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही शानदार प्रश्न है। चलिए तेरह नंबर प्रश्न क्या है, प्रदेश अच्छे सेवक लेकिन बुरे स्वामी होते हैं, यह किसने कहा? या फिर ऐसे पूछता है यह कथन किसका है, ठीक है, तो यह सीसी कार्टर का है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, चौदह नंबर क्या है, भारत में नियोजन का प्रमुख उद्देश्य क्या है? कल्याणकारी राज्य, आत्मनिर्भरता, ठीक है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, ये सभी हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे, प्रश्न नंबर पंद्रह क्या पूछा है दोस्तों, इसमें मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, एक मिनट, ठीक है। चलिए इसमें मैं थोड़ा चेंज करने वाला हूँ। देखिए, किसने प्रादेशिक नियोजन की दार्शनिक आधारशिला रखी, ठीक है, आपके चार ऑप्शन दिया है, चार वैज्ञानिकों के नाम दिया है और पूछ रहा है कि प्रादेशिक नियोजन की दार्शनिक आधारशिला रखी, ठीक है, नियोजन की दार्शनिक आधारशिला किसने रखी थी भैया? तो यह बेंटन मैकाय ने रखी थी, ठीक है। मैं क्यों आपको बार बार ये बोला हूँ दार्शनिक आधारशिला, ठीक है, नियोजन की दार्शनिक आधारशिला, ताकि आप एग्जाम में भूले ना, ठीक है, मैं भूलने नहीं दूंगा। नियोजन की दार्शनिक आधारशिला बेंटन मैकाय ने रखी थी। चलिए कमेंट जरूर करिएगा, आपके सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे या फिर ऑब्जेक्टिव, ठीक है, मैं वेट करूंगा, कमेंट जरूर करिएगा। मानव विकास सूचकांक एच डी आई प्रतिवर्ष कौन सी संस्था जारी करता है? तो यह यू एन डी पी जारी करता है भैया, ठीक है। मानव विकास सूचकांक कौन जारी करता है? U N D P. Sir इसका यू एन डी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nations Development Programme. देखिए मैं आपको बोलकर भी बता सकता था कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है, ठीक है, लेकिन दिमाग में बैठता नहीं है जब तक आप देखेंगे नहीं। जब आप देख लेते हैं तो इसमें क्या होता है, सत्तर परसेंट से लेकर के नब्बे परसेंट आपके दिमाग में छप जाता है, हाँ यही है। अगर फुल फॉर्म पूछेगा तो याद लग, ए, ए, बोलेंगे कि सर बताए थे, हमारा ऑप्शन यही है, ठीक है। बोलने से क्या होता है कि उतना अच्छे से याद नहीं होगा, ठीक है। सत्रह नंबर प्रश्न क्या है, प्रादेशिक नियोजन की चार्विक विधि, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर कितनी अवस्थाओं में विभाजित की गई थी? तो पांच अवस्थाओं में विभाजित की गई थी भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका सत्रह का। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे, अठारह नंबर क्या पूछा है, विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषताओं में सम्मिलित नहीं है? कृषि प्रधानता, पूंजी की प्रधानता, उच्च जीवन प्रत्याशा या फिर औद्योगिक क्षेत्र की प्रधानता। ठीक है, देखिए जो पूंजी की प्रधानता है, जीवन, उच्च जीवन की प्रत्याशा है और औद्योगिक क्षेत्र की प्रधानता है, ये एक सेगमेंट में होते हैं, ठीक है, एक लाइन में। बाकी कृषि प्रधानता इन तीनों से संबंधित होती है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है, कृषि प्रधानता। चलिए अगला प्रश्न क्या है, कृषि क्षेत्र है, बताइए कृषि क्षेत्र क्या है भैया? प्राकृतिक प्रदेश है, नोडल प्रदेश है, समरूपी प्रदेश है या फिर कार्यात्मक प्रदेश है। तो जो कृषि क्षेत्र होता है भैया यह क्या होता है, कार्यात्मक प्रदेश होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर बीस देखेंगे आपको क्या पूछा है, सतत विकास का अर्थ है। तो सतत विकास का अर्थ होता है भैया पर्यावरण को हानि पहुंचाए बिना जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। याद रखिए कभी-कभी जो उपर्युक्त सभी होता है ना, इसमें से दोस्तों 95% जो बच्चे होते हैं ऑप्शन नंबर डी करेक्ट लगा देते हैं, लेकिन ऐसा मत करिएगा, प्रश्न को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा जब भी आप एग्जाम देने बैठेंगे, ठीक है। चलिए 21 नंबर प्रश्न क्या है आपका, नियोजन प्रदेश एक ऐसी क्षेत्रीय इकाई होती है जिसका सीमांकन निम्नलिखित में से एक आधार पर किया जाता है, जलवायु, उच्चावच या फिर मानवीय क्रियाकलाप या फिर नियोजन। तो दोस्तों जो नियोजन प्रदेश होती है एक क्षेत्रीय इकाई होती है, ठीक है, इसका सीमांकन जो होता है भैया, इस ये सीमांकन इसका जलवायु के क्षेत्र के आधार पर किया जाता है, ठीक है। चलिए नियोजन प्रदेश एक क्षेत्रीय इकाई होती है और जो इसका जो नियोजन प्रदेश होता है इसका जो सीमांकन करते हैं जलवायु के आधार पर करते हैं, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। देखिए 22 नंबर प्रश्न आपका क्या है, सतत विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है। तो जो सतत विकास है भैया नियतिवादी अवधारणा से भी नहीं रखता है, नवनियति अवधारणा से भी नहीं है, संभववादी अवधारणा से भी नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे 23 नंबर क्या है, सतत विकास लक्ष्य एस डी जी एस जिसे 2030 तक प्राप्त करना है, ठीक है, इसमें कितने लक्ष्यों को सम्मिलित किया गया है। ये अगर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा तो मुझे लगता है ये 100% आएगा, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट करिएगा सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव, तो इसका आंसर होगा दोस्तों 17, ठीक है, इसमें 17 लक्ष्यों को सम्मिलित किया गया है। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर 24 है, स्वतंत्र भारत का प्रथम नियोजित नगर कौन है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये पूछ सकता है। स्वतंत्र भारत का प्रथम नियोजित नगर जो है भैया वह चंडीगढ़ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
अगला प्रश्न देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बुक से संबंधित है, न्यू एक्सप्लोरेशन, ठीक है, a philosophical of regional planning नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है भैया बी मैकाय, ठीक है। उम्मीद है साथियों, दोस्तों, छात्र छात्राएं जो भी हैं, आपको क्लास अच्छा लगा होगा, ठीक है। जो मैंने आपको जिम्मेदारी दी है उसे बखूबी निभाइएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।